अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो पीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना पिल्कुल नहीं भूलिएगा हबसे पहले एक स्क्वैर साइज शीट लेंगे उसको कुछ इस तरीके से फोल्ड पीजिए के लगभे उसे करना पिल्सके हाई जैजिए एक स्क्राइब करा इस एक साइब करना पिल्सकुल फिल्सक्राण हिए यह भूलिए। झाल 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 झाल, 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 झाल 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 उसके बाद सेंटर में आप वाइड कलर का स्क्वेर कार्ट चिपका दीजिए इलिए आप गर्म या फेल स्टिक की मरत बेशाएं अपुष रेंगल शेप स्कॉर्ड की मरत अपुष रेंगल शेप सकत के अपना अपुष रेंगल शेप स्कॉर्ड चिपकी मरत अपदा हैं तरह टेस्ट कर दीजिए कुछ इस तरह और इस तरह से डेकुरेट करिए यहां को पूरा कर लिया है आप देख सकते हो आपके पीछे अगरी आपको फाइल के रिए यूज करना है तो इसके अंदर आप कुछ कार्ड्स डालता है जिसने आप में प्लास लो नमबर लिख सकते हो कंप्लीट होने के बादी से आप अपने फाइल के फ़र्स पेड में पेस्ट कर सकते हो अब आप इसके पीछे फैवी पॉल लगा लिजिए और अपने फाइल के उपर पेस्ट कर दीजिए यहां पर सिर्फ मैंने आपको दिखाने के लिए आप मैंने एक वाक्स पे पेस्ट